नमस्कार, आप देख रहे हैं इकोनॉमी का हिसाब किताब, मैं हूं AUNINDYO CHAKRAVARTY। जब भी मैं ट्विटर पे और आजकल डालता हूं कि देश में मंदी छाई हुई है तो कोई ना कोई ज़रूर कमेंट करता है कि अरे इतनी अगर मंदी छाई हुई है तो ये बताओ कि शेयर मार्केट इतना ऊपर कैसे जा रहा है। ये सवाल वाजिब है क्योंकि इसका जवाब भी देना पड़ेगा। पिछले तीन महीनों में लगातार शेयर मार्केट में उछाल आ रही है, जबकि nirmala sitharaman जी खुद मानती है कि देश में मंदी तो है। तो ये रहस्य क्या है, इसका हिसाब लगाएंगे आज के इस एपिसोड में। भारत में शेयर बाजार का हाल जानने के लिए हम दो चीज़ों को देखते हैं। एक है SENSEX, जो कि bombay stock exchange के सबसे बड़ी तीस कंपनियों का हाल हमें बताती है, उसका औसत बताती है। और दूसरा है NIFTY, वो है नेशनल स्टॉक एक्सचेंज की सबसे बड़ी पचास कंपनियां। पिछले तीन महीनों में लगातार इन दोनों सूचकांकों में तेजी से उछाल आया है। मैं आपको 19 सितंबर से आज तक का डेटा बताता हूं। 19 सितंबर को stock market गिरा था और वहां से आज तक कितना उछाल आया बताता हूं। SENSEX में 14% और NIFTY में 13%। अब आप सोच लीजिए कितना होता है। इसका मतलब है कि अगर आप 19 सितंबर को SENSEX या NIFTY में एक लाख रुपए लगा देते तो आज तक आपके हाथ में 13 या चौदह हजार रुपए आ चुका होता। यही पैसा अगर आप किसी बैंक के टर्म डिपॉजिट में लगा देते, मतलब कि जो 180 दिन का टर्म डिपॉजिट होता है जहां पे 6% के आसपास आपको ब्याज मिलता है, तो तीन महीने में आपका रिटर्न कितना होता? लगभग 1200 रुपए। यानी कि बैंक में लगाते तो 1200 रुपए और अगर SENSEX NIFTY में लगाते तो 13 से चौदह हजार रुपए, यानी 10 से 11 गुना ज्यादा। मंदी के बीच में ऐसा कैसे हो रहा है? शेयर बाजार के जानकार आपको कहेंगे कि stock market में उछाल तभी आती है या किसी कंपनी के शेयर में बढ़त तभी होता है जब वो कारोबार अच्छा कर रहा हो, उसका मुनाफा अच्छा हो रहा या देश में विकास दर तेजी से बढ़ रही हो। लेकिन आप जानते हैं इस वक्त देश की अर्थव्यवस्था लगभग ठप है, चीज़ें बिक नहीं रही है, चीज़ों के दाम भी बढ़ रहे हैं, कहीं पर मांग नहीं है, निवेश नहीं हो रहा है, तो फिर भी stock market में इतना उछाल कैसे आ रहा है? सबसे पहला कारण एक है जो अभी तक मैंने आपसे छुपा कर रखा था, वो ये है कि SENSEX और NIFTY में तो 14-13% बढ़त हुआ है, लेकिन जितने हम ज़्यादा स्टॉक लेंगे आप देखेंगे बढ़त उतना ज़्यादा नहीं है। जिस तरीके से SENSEX सबसे बड़ी 30 कंपनियों का सूचकांक है, NIFTY सबसे बड़ी 50 कंपनियों का सूचकांक है, एक और सूचकांक है इंडेक्स है जो सबसे बड़े 500 कंपनियों का औसत हमें बताती है, उसका नाम है BSE 500।
BSE 500 में बढ़त कितनी आई है? 19 सितंबर से आज तक सिर्फ पाँच प्रतिशत, सिर्फ पाँच प्रतिशत, यानी कि आप एक लाख रुपए वहां पर लगाते तो आपको पांच हजार रुपए मिलते, तेरह या चौदह हजार रुपए नहीं। जो निवेश करते हैं वो एक अंदाजा लगाते हैं कि किसी कंपनी का मुनाफा कितना होगा, सिर्फ अभी का नहीं, अगले तीन महीने का नहीं, एक साल दो साल का। इसको कहा जाता है फॉरवर्ड अर्निंग एक्सपेक्टेशन। असली stock market से एक मिसाल ले लेते हैं, बिल्कुल ऐसा ही, और वो है Maruti Suzuki लिमिटेड। आप जानते हैं कि अक्टूबर तक लगातार सात महीनों तक मारुति की गाड़ियों की बिक्री घटती रही है और उनका मुनाफा भी घटा है। आप अगर पहली तिमाही में देख लें तो मारुति का मुनाफा 27 प्रतिशत घट गया था पिछले साल की तुलना में, और दूसरी तिमाही में मारुति का मुनाफा लगभग 40 प्रतिशत घटा था पिछले साल की तुलना में। फिर भी मारुति का जो शेयर प्राइस है वो लगातार जुलाई से ऊपर गया है। क्यों गया है? इसका कारण है कि मार्केट ने जो अंदाज़ा लगाया था मारुति के मुनाफे का, उससे बेहतर मारुति ने परफॉर्म किया है। आप देखिए पिछले साल के तुलना में बहुत नीचे आ चुका है, पहली तिमाही में 27 प्रतिशत, अगली तिमाही में 40 प्रतिशत, फिर भी मार्केट के एक्सपेक्टेशन यानी कि अंदाजे की तुलना में ज़्यादा आया है, इसलिए मार्केट खुश है और लोग मारुति का स्टॉक प्राइस खरीद रहे हैं। मारुति जैसी ऐसे बहुत सारे कंपनियां हैं जहां पर जो मार्केट ने एक्सपेक्ट किया था, अंदाज़ा लगाया था, उससे ज़्यादा मुनाफा आया है। इसका सबसे बड़ा कारण ये है कि सरकार ने तोहफा दिया था टैक्स का, सरकार ने टैक्स घटा दिया, इसका मतलब है प्रॉफिट आफ्टर टैक्स यानी कि टैक्स लेने के बाद जो मुनाफा है वो बढ़ गया है। सरकार का तोहफा कॉर्पोरेट को और कॉर्पोरेट का तोहफा stock market को। तीसरा कारण है सबसे अजीबोगरीब, वो ये है कि कॉर्पोरेट क्या करता है, जो हाथ में उनका पैसा आता है वो निवेश करते हैं, नया फैक्ट्री लगाते हैं, मशीन खरीदते हैं, ज़मीन खरीदते हैं, कारोबार को बढ़ाते हैं। लेकिन जब देश में मांग नहीं हो, जब चीज़ें बिक नहीं रही हो, तब कॉर्पोरेट क्या करेंगे, कंपनियां क्या करेंगे, निवेश करके कोई फ़ायदा नहीं है, तो वो क्या करते हैं, एक दूसरे का शेयर खरीदते हैं, एक दूसरे के स्टॉक में पैसा निवेश करते हैं। 1990 के दशक में लगभग 6% पैसा कॉर्पोरेट या कंपनियां एक दूसरे के स्टॉक में लगाते थे, यानी कि म्यूचुअल फंड में लगाते थे या इक्विटी में लगाते थे, शेयर बाजार में लगाते थे। 2000 के आसपास आकर वो कितना हुआ, लगभग 12%, और 2014 के बाद से वो लगातार बढ़ता रहा है। और पिछले साल 2018-19 में साढ़े अट्ठारह प्रतिशत टोटल जितना संपत्ति है उनके पास, साढ़े अट्ठारह प्रतिशत पैसा उन्होंने एक दूसरे के shares में लगाए हैं। इसका कारण क्या है? आप देखिए कि कंपनी ने जो फैक्ट्री या मशीन लगा रखी है वो पूरे शिफ्ट नहीं चल रहे हैं, तो नया निवेश करके उनको फ़ायदा क्या होगा? जब खरीदारी नहीं है उनके चीज़ों के तो वो नया निवेश क्यों करेंगे? इसलिए वो एक दूसरे के स्टॉक में निवेश कर रहे हैं।
और इसका मतलब है स्टॉक का मांग बढ़ रहा है और जब स्टॉक की मांग बढ़ेगी तो उसका दाम भी बढ़ेगा। तो ये भी एक बड़ा कारण है कि शेयर प्राइस ऊपर जा रहा है। तो आपको क्यों लग रहा है कि stock market ऊपर जा रहा है? इसका एक कारण तो ये है कि सबसे बड़ी जो कंपनियां हैं वही ऊपर जा रही हैं, बाकी कंपनियों का परफॉर्मेंस उतना अच्छा नहीं है। नंबर टू कारण क्या है? वो ये है कि stock market ने जो अंदाज़ा लगाया था कि कंपनियों का मुनाफा गिरेगा तेज़ी से, उतनी तेज़ी से नहीं गिरी है। क्यों? क्योंकि सरकार ने कॉरपोरेट्स को टैक्स का तोहफा दिया है। और तीसरा कारण यह है कि कंपनियां मशीन और फैक्ट्री में निवेश ना करके एक दूसरे के स्टॉक में निवेश कर रही है, जिसके कारण से स्टॉक का मांग बढ़ रहा है और उसके दाम भी बढ़ रहे हैं। तो अब अगर आपके किसी दोस्त या रिश्तेदार ने आपको व्हाट्सएप पर एक फॉरवर्ड भेज दिया हो कि देश में सब चंगा सी क्योंकि stock market ऊपर जा रहा है, तो आप इस शो में जो जो हमने बताया है उसको लेकर उनको जवाब दे दीजिएगा। वो मानने वाले नहीं है, लेकिन आपके पास अच्छा और सही जवाब ज़रूर होगा।